हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले कई दिनों से जैसे जैसे online Exams चल रहे हैं वैसे वैसे नई नई समस्याएँ खड़ी हो रही हैं। उनमें से कुछ समस्याएँ कल हमें देखने को मिली बुधवार को, जो कि काफ़ी कॉमन समस्याएँ निकली। उस पर जो एमडीयू ने फैसला लिया है वो सब हम इस वीडियो में आपको बताएँगे। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। इसको देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बात करें कि बुधवार को करवाई गई स्नातक स्तरीय परीक्षा में भी 226 स्टूडेंट्स तकनीकी कारणों के चलते परीक्षा ही नहीं दे पाए। 226 स्टूडेंट्स टेक्निकल प्रॉब्लम होने की वजह से अपना पेपर नहीं दे पाए। ऐसे में स्टूडेंट की ओर से ईमेल व हेल्पलाइन के जरिए भी, भी कंट्रोल रूम को अवगत कराया गया। भाई जो नहीं दे पाए वो अपना ईमेल या हेल्पलाइन पर कॉल करके उनको ईमेल करके अपनी समस्या बता दे, उसका समस्या, उस समस्या का समाधान एमडीयू जरूर करेगा। ताकि समस्या का समाधान हो सके इसलिए उन्होंने हेल्पलाइन नंबर अपने स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करवाए हैं, ईमेल आईडी प्रोवाइड करवाई है, वहाँ पर अपनी समस्या लिखें, वीडियो बनाएँ सबूत के तौर पर और सबमिट करवा दें। इसके अलावा बुधवार को हुआ क्या, करीब 508 ऐसे स्टूडेंट्स भी सामने आए जिनके पास एग्जाम पिन ही नहीं पहुँचा। ये कई कोर्सेज में कई दिनों से कॉमन प्रॉब्लम चल रही है कि एग्जाम पिन नहीं पहुँच पा रहा, अगर पहुँच पा रहा है तो एग्जाम का पोर्टल खुल ही नहीं पाता। जिनके पास एग्जाम पिन नहीं पहुँचा है इनकी समस्या का भी साथ ही समाधान कर दिया गया है। क्या किया गया वो भी बताएँगे। इसमें 55 ऐसे स्टूडेंट भी सामने आए जिनके पास गलत ईमेल आईडी होने के चलते एग्जाम पिन नहीं पहुँच पाया। अब उनमें से भी 55 ऐसे निकले जिनके पास गलत ईमेल आईडी थी, उस वजह से एग्जाम पिन भी नहीं पहुँच रहा। चार स्टूडेंट्स ने बीमारी के कारण बता, बीमारी का कारण बताकर अपना ऑनलाइन मोड का विकल्प बदलकर ऑफलाइन तरीके से परीक्षा देने का फैसला कर लिया। विशेष यह, यह रहा कि जब स्टूडेंट्स ऑनलाइन परीक्षा दे रहे थे तो तीन स्टूडेंट अपनी परीक्षा को सबमिट करने का बटन भी नहीं दबा पाए, उससे पहले ही उनकी परीक्षा संपन्न दर्शा दी गई। ऐसी भी प्रॉब्लम सामने आ रही है। ऐसे में इन स्टूडेंट्स ने अपनी भी अब स्टूडेंट ने भी आपत्ति दर्ज करवाई है। इसके अलावा चार स्टूडेंट्स ने आउट ऑफ सिलेबस प्रश्न होने यानी पाठ्यक्रम के बाहर से प्रश्न आने को लेकर स्टूडेंट्स ने अपनी समस्या गिनवाई है। तो इस तरह की कॉमन प्रॉब्लम्स जो है स्टूडेंट्स अपनी एमडीयू को भेज रहा है ईमेल के जरिए, हेल्पलाइन नंबर के जरिए, भाई कि हमारा पेपर आउट ऑफ सिलेबस है या हमारा सबमिट नहीं हो पाया, इस तरह की सारी की सारी प्रॉब्लम्स आ रही है। और होता क्या है, इससे क्या होता है, स्टूडेंट मेंटली टॉर्चर भी हो जाता है और पैनिक भी हो जाता है। अब मान लीजिए आपके पास सब कुछ आ गया, पिन भी आ गया, लेकिन आप पिन डाल रहे हैं, आपका एग्जाम पोर्टल नहीं खुल रहा है, सर्वर डाउन हो गया है, तो उस वजह से आपके मान लीजिए सिर्फ लास्ट के 10 मिनट बचे हैं एग्जाम के और आपका पोर्टल तब जाके खुला है एग्जाम का, तो उस वजह से क्या होगा, आप कितने क्वेश्चन कर पाएँगे 50 में से। तो ये सर्वर डाउन होने की वजह से टेक्निकल प्रॉब्लम है, तो इस वजह से क्या होता है, आपका माइंड पैनिक, आप पैनिक हो जाते हैं, आप मेंटली टॉर्चर हो जाते हैं और जो आपको आता है वो भी भूल जाते हैं।
तो इस बात, ये बात भी काफ़ी कॉमन रही है कल के Exams में। अब जैसे आपके मान लीजिए एक दिन में तीन एग्ज़ाम है, पहले एग्ज़ाम में आपका बिल्कुल बेकार रहा, दस मिनट मिले सिर्फ एग्ज़ाम देने के लिए, और मान लीजिए सेकंड एग्ज़ाम उसी दिन है, उसी अगले ही मिनट सेकंड एग्ज़ाम आपको खोलना है, टाइम आपको उतना ही मिलेगा, तब भी फिर क्या होगा, आप कितनी देर में कितना कर पाएंगे, क्योंकि आप मेंटली टॉर्चर हो चुके हैं, आपको आता था वो भी सब भूल गए। तो ये सब प्रॉब्लम्स कॉमन आ रही हैं, इस पर एमडीयू बिल्कुल काम कर रहा है, आपको न्याय मिलेगा। एमडीयू ने पूरा का पूरा जो भी है प्लान अपना बना लिया है कि उनको करना क्या है। अब वो सुनिए कि इस पर एमडीयू क्या कहता है। एमडीयू के अधिकारियों की ओर से पहले ही तय किया गया था कि यदि किसी भी तकनीकी कारण से online परीक्षा में बैठने वाले विद्यार्थियों को दिक्कत आई है और इस संबंध में परीक्षार्थी ने अपनी शिकायत विश्वविद्यालयों में दर्ज की है, भाई ईमेल के जरिए या हेल्पलाइन नंबर के जरिए, तो विश्वविद्यालय प्रशासन इस पर सहानुभूति पूर्वक विचार करेगा। तो अभी एमडीयू विचार करेगा और जिन जिन के साथ ऐसी प्रॉब्लम हुई है वो दोबारा एग्जाम करवाएगा, क्योंकि उन्होंने ऐसा किया भी है। जैसे बीएससी के जो फाइनल ईयर के एग्जाम होते हैं उसमें केमिस्ट्री की पेपर में कई सारी दिक्कतें आई थी, तो वो दोबारा करवाया गया है। तो ऐसे कोई डरने वाली बात नहीं है। इस परीक्षा के संचालन की तकनीकी दिक्कतों और अन्य दिक्कतों पर विचार करने के लिए ग्रीवेंस रिड्रेसल सेल का भी गठन किया गया। अब हो सकता है कि इतनी प्रॉब्लम आ रही है online के चलते, तो उन बच्चों का, जिन बच्चों का पेपर नहीं हो पाया, उनका ऑफलाइन ले लिया जाए, लेकिन कैसे भी लिया जाए, लेकिन लिया जरूर जाएगा, टेंशन की कोई बात नहीं है, आपका साल खराब होने से बचाया जाएगा। अब वो बात अलग है, आप उसमें भी अगर कुछ नहीं कर पाते तो मिस्टेक आपकी ही रहेगी, जैसे आपको नहीं आता पेपर वो एमडीयू की मिस्टेक नहीं है, या और किसी वजह से आप नहीं दे पाए वो भी आप ही की जिम्मेवारी, लेकिन एमडीयू दोबारा से पेपर उनके जरूर लेगा जिनके पेपर बिल्कुल नहीं हो पाए online. तो इस पर क्या किया एमडीयू ने, इस तरह के संगठन का भी गठन कर दिया, ग्रीवेंस रिड्रेसल सेल के सेल का भी गठन किया। ग्रीवेंस रिड्रेसल सेल परीक्षार्थियों के आवेदन पर सहानुभूतिपूर्वक विचार करेगा। जैसे जैसे विद्यार्थी अपना online प्रॉब्लम सबमिट करेंगे ईमेल के जरिए या हेल्पलाइन नंबर के जरिए, तो उस पर ग्रीवेंस रिड्रेसल सेल आवेदन पूर्वक, आवेदन परीक्षार्थियों के आवेदन पर सहानुभूतिपूर्वक विचार करेगा। हालांकि वीवी की ओर से ऐसे स्टूडेंट्स की परीक्षाएं दोबारा भी करवाई जा सकती है और जाहिर है करवाई ही जाएगी बिल्कुल। जो कि तकनीकी खामियों के कारण परीक्षाएं नहीं दे पाए उनकी दोबारा परीक्षा करवाई जाएगी। इसके चलते स्टूडेंट्स ने एमडीयू की कार्यप्रणाली पर सवाल उठाए हैं कि आपकी कैसी कार्यप्रणाली है। बात भी सच है कि एमडीयू ने पहली बार ऑर्गेनाइज किया है, तो पहली बार online Exams ऑर्गेनाइज किए तो कई सारी दिक्कतें आती हैं, इसीलिए एमडीयू बच्चों को दोबारा मौका देगा जिनके एग्जाम बिल्कुल खराब गए हैं।
क्योंकि स्टूडेंट्स का ऐसा कहना है कि एमडीयू प्रशासन को स्टूडेंट्स की समस्या पर ध्यान देकर उसका समाधान करना चाहिए। अब एमडीयू बिल्कुल समाधान कर रहा है, इसीलिए तो उन्होंने ग्रीवेंस रिड्रेसल सेल का भी गठन किया है, ताकि वो जो भी परीक्षार्थी है, विद्यार्थी है, उन सब की समस्याओं को सुन सके और जो भी फैसला लेना है एमडीयू आगे लेगा और जितने भी एग्ज़ाम स्टूडेंट्स के खराब कर हुए हैं उनके एग्ज़ाम दोबारा हो जाएंगे। तो ये सब आपको बताना था इस वीडियो में। सो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। जिनके भी बुधवार को एग्ज़ाम खराब है उनके लिए राहत की बात है कि इस तरह से उनके दोबारा होने के बिल्कुल चांसेस हैं, उनका साल खराब बिल्कुल भी नहीं होगा। सो फ्रेंड्स, अगले वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। Thank you, एक बार फिर मिलते हैं नई वीडियो में।